हेलो और वल्कम टू टीवी का पटाका वेल दोस्तों बिग बॉस सीजन सोला की विनर नहीं बन पाई प्रियंका चाहर चौधरी लास्ट मोमेंट पर प्रियंका का एलिमिनेशन हुआ और मेकर्ज ने एक बार फिर से फैंस को दे दिया सबसे बड़ा धोका क्यों? एमसी स्टैन को शो में रब कर प्रियंका चाहर चौधरी जिसकी जीत पूरे तरीके से फिक्स थी उसे बाहर निकाल दिया ऐसा क्यूं किया गया? क्या है इन सारे सवालों के जवाब? सोशल मीडिया पर फैंस, लगातार, मेकर्स पर अपनी भड़ास निकाल रहे है दोस्तों, बिग बॉस सीजन 16 के घर के अंदर, एमसी स्टैन की जगा अचानक से एलिमिनेट हो गई प्रियंका चाहर चौधरी और एमसी स्टैन पहुँच गए टॉप टू में एमसी स्टैन क्यों गए टॉप टू में? इसकी सबसे बड़ी वज़ा है एमसी स्टैन की फैन फॉलॉइंग जी हाँ दोस्तों, एमसी स्टैन इस वक्त इंडिया के सबसे ज़ाद पॉपिलर पॉप स्टार है, बहुत ही बहतरीन रैपर है और इसलिए प्रियंका चाहर चौधरी को, मेकर्स को मजबूरी में निकालना पड़ा जी हाँ, ताकि एक नरेटिफ वो बदल सके हमेशा कहा जाता है कि कलर्स के लोग हमेशा ही कलर्स चहरे को जिताते हैं इसलिए रैपर कम्यूनिटी को प्रमोट करने के लिए I.E.M.C. स्टैन को इस बार जिताना पड़ा क्योंकि मेकर्स ये बताना चाहते थे कि वो लोग बायस्ट नहीं है और सिर्फ रियल टालेंट को ही मौका देते हैं दोस्तो ऐसे में सोशल मीडिया पर लास्ट मौमेंट पर जो बदलाव हुए जो कहानी हुई इसे देखकर फैंस नराज हुए पर सच यही है क्या कहेंगे आप हमें जरूर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना आप बिलकुल न भूले